हेलो एवरीवान गुड इवनिंग और अभी शाम हो रही है शाम के कितने वज़रे हैं पॉने साथ और आज दोखो में आपको दिखा भी मेरे सोफे पर कपड़े नहीं है क्योंकि आज मेरे कपड़े दुले ही नहीं है यह कपड़े हैं जो मोलू नहीं अभी लाके पहके यह को दोने के तो इनको में लिजा ली हूं और क्या करें थी हां आज मैने कपड़े क्यों नहीं दोए पता है दो तो दिये हैं सुखाने नहीं तो जब सूखेंगे नहीं तो फिर ना वह क्या बनेंगे घड़ी केसे होंगे और तो अभी शाम का टाइम हो अर आज हम आप लोग मुझे जिन्हों ने कमेंट किया था ना कि दी मेरे नोस पर यहां निशान है जाईयों के तो मैंने सचा चलो मैं बनाती हूं वीडियों के लिए तो मैंने बनाई है और वो रेमेडी मैंने यूज किया न उसमें जो कि मैं 16-17 साल की दिन तफ से कड़ती हा रही हूं बहुत अच्छी है और आज मैंने अपने स्पेड पे न देखो को कर दी लाइट जला दी पतल लाइट है लेकिन मैं जलाना बूल जाती हूं तो कितना संद लग रहा है और इसका न यह पत्ता पीला पड़ गया है इसको भी मुझे यहां से कट कर दूंगी मैं पीले पत्ते पड़ रहे है क्योंकि मौसम अभी ऐसा है न पत्ते जड़त वाला और आज मैंने मेरी ही वली साड़ी पनी है मैं सोचरियों क्या करूं इनको रख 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 5-6 साल पुरानी साड़ीया हुई है तो इनका क बाबा आये घर में अब बस चड़े यह लोग सर पर बाबा ने बाबार खाने के टाइम पर बिस्किट दिला देंगे फिर यह खाना खाएंगे नहीं आज भी आये आज भी उनका खाना बनेगा और आज तो बाबा की वीडियो शूट करना करेगी लगे अंदेरा हुआ तो लाइट चलेगी जैसे बाबा का नाम लिया फिर लाइट चलेगी अंदर तो आएंगे नहीं तो गुंगट करने का तो कोई सवाल इन नहीं उड़ता है कि इंसान अंदर आये तो तो मैं गुंगट करूं वह उनके सामने तो मैं इतना गुंगट करती आप लग देखोगे न कि प्याज काटके रखीए ये बिंडी की चबजी बनाऊंगी और चावल नहीं बनाऊंगी चावल पिलकुल भी नहीं ज़र मैं रोटी ज़र इंसान यह इंसान को को दो इन दौनों को दो दो रोटी खानी पड़ेगी को होता है बिस्किट गाओ बिस्किट से पेट परेगा तुमारे और रामायन का पार्ट हो रहा है कहीं पर तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा ना हो कि कहीं म्यूजिक इसके अंदर आ जाए और कॉपीराइट लग जा तो भी या बात नहीं करते हैं हम करते हैं अपना काम पुरी कीचल पढ़ी पढ़ी है मारे पती देव ने फेलाई है क्योंकि आहां मैं आज दो वज़े से आराम से सो रहे थे हम पांच वज़े उठे और यहीं तो अभी मुझे न यह बिंडी चे लेकर आए हैं यह मुझे दो के साफ करनी है क्योंकि मैं हमेशा दो के पौंच के उसके बात बिंडी बनाती हूं ताकि वह चिपचिपी ना बने और इसी तरह से हमको तो अच्छी भी लगती है तो बस साम से काम स्टार्ट हो गया और और आज है न बिल्कुल फिक्स बना इसका मतलब में मोटी हो गई न और यहां पर न डाल मैंने रख दिये बनने के लिए डाल के अंदर डाल दिया नमक और हल्दी और ढकन लगा के और उसमें विजिल आने दूंगी दो इससे तीन विजिल के अंदर है न वह क्यालते डाल वह उपल जाएगी और उसके साथ मैं न यहां पर बिंडी में भी तड़कर लगा दूंगी बिंडी भी चौंक दूंगी तो सबजी दाल दोनों साथ में बन जाएंगी और रूटी बनानी रहेगी बस इतना काम है तो बिंडियां दो ली पहुंच ली उसके बाद न अब य ना वह पत्थर मेरे लिए कर आएं बोलते तेरे मिनियेचर चैनल के लिए यह काम आएगा और इस तरह के पत्थर है ना मैं उनको इखटे करकर रखती मुझे अच्छे लगते हैं तो मेरे लिए देखो पति क्या गिफ्ट लेकर आएं पत्थर मैंने का कि लाना था तो जैसे जब बिंडी बनाती हूं तो यह मान लीजिए 70-80% जित्ती भून लेती हूं उसके बाद बिंडी एड कर दूंगी सारे मसाले एड कर दूंगी वैसे तो मैं थोड़ी देर के लिए बिंडी को मसा यानि हल्दी नमक डालके पकने देती हूं लेकिन आज मुझे बहुत टेंसन सी रहती है दिमाग में क्योंकि मैं उनको साथ रहती नहीं हूं रहते हैं तो हमें उनकी सारी आदत पता होती है और उनकी जो आदते मुझे पता है न उसकी वज़े से मैं फड़ाफट काम करती हूं ताकि यह बस फ्री हो जाओं चल दी से उनको खाना पहुचा दू तो बस यह मेरी आदत रहती है क्योंकि मुझे उनकी आदत पता है कि अगर उनने किई दिया कि मुझे खाना चाहिए तो फिर व漂 यह नहीं नहीं देखेंगे कि तुम क्या काम कर रहे हो जाहिए थो चाहिए तो इसलिए मैं पहले से नहीं बनाके यतनी चीज़े रख दूग लेकिन अभी क्या एवरेस्ट का है यह नाम मैंने इसमें कट करके रख लिया है तो बस वैसे में प्रॉपर अभी नहीं बता पाऊंगी जब पैकेट लाओंगे न तब बता दूँगी बट आप दाल का मसाला बोलोगे न तो मिल जाएगा और यहां बिंडी में न मैंने डाला लाओ तब ही बना दूँगी और उसके बाद में मंदिर में पूझा करने तो आधे पॉने गंटे के अंदर सारा काम हो गया मंदिर में पूझा भी कर दूँगी उसके बाद आराम से कईच्छा है क्योंकि मेरा मानना ऐसा है कि हमें किसी का निराधर नहीं करना चाहिए कोई हमारा निराधर कितना भी करे अगर आपके घर पे आते हैं आपसे खाने की कहते हैं तो आप उन्हें कभी मना मत करो अगर आपसे कोई नहीं बोलता तो कोई मत बोलो खाने की लेकिन साथ सासूर अगर खाने की कहना तो उनको बना कर दे दो च और पूजा वगेरे कर दी मैंने उसके बाद यहां पर न मैं बना रही हो मेरे लिए कॉफी और एक कप कॉफी पिऊंगी रेस्ट करूंगी फिर बनाऊंगी खाना तो बस मेरी एक बात याद रखना कोई आपसे बात करे या ना करे अपना फ़र्ज कभी मत बूलना तो दाल च तोड़ा सा एनर्जी लेकर होंगी और यहां पर आटा लगा के रखाए जाली से धकाए अभी अच्छे से थाली से दख दोंगी बिंडी की सब्जी बन गई ताल भी बन गई यहां पर चावल तो मेरे ससूर जी खाते नहीं है और बहुत कम खाते हैं तो आर उसे पुछवा पर लेंगे थोड़ा सा रेष्ट और पीएंगे अपनी कॉफी थोड़ा सा बॉड़ी को भी रिलेक्स देंगे क्योंकि पैरों में दर्द है अभी गया नहीं है ज्यादा दिर खड़ी होती हो तो चिलकन स्टार्ट हो जाती है क्योंकि आज मैंने तेल भी नहीं लगा है आप लगा फिर दीए यह बहुत वैसी है सीधी नहीं एच चबल जिकाए अबनी लट्डू से गाल की देखर इसके गाल कहां जा रहे है पूल पूल के जो चोटी थी ना तो सब लोग बोलते था इसकी लड़की कित्ती मोटी है बिलकुल सिंगल हटी की दी लेकिन इसके गा मैं कॉफी पिलती हूं मैं कॉफी पिलती हूं क्योंकि वेया एनर्जी भी लेना जरूरी है मैंडम आप खाएंगे नंकिन ऐसे रख दो आज़ो लग पूछ रहे हैं कि मैंडम नंकिन ऐसे रख दो माको तो पिलादो नीचे रगदो तेरे कानी जो बड़ अच्छ लगते दी कलोज के कानी हुँँ हुँ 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 कई हुँ कर दो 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 approximately 12 है, मैं कर दो क मी हैं, कि अ हम स้ recognize हैं आग ऋन्हार कि लाघि करें हम जचर हम और ठाह उरेैं यहां पर न मैंने अभी पापा की थाली लगा के दे दी है और आरू जाकर उनको खाना दे आएगी और आप लोगों तो मैंने कल की वीडियो में बताया ही था कि मैं नहीं जाती हूं सामने और नहीं में देती हूं क्योंकि वो लेते ही नहीं है है मुझे काफी इस चीशबने काफी कॉमेंट आ है कि यहें कैसा रिवाज यहीं सारी चीज्जें को मुझे पसंद नहीं है और मेरे घरवालों पसंद नहीं है डोलू छोड़ा है और शोगई aujourd है एक और आर हुए दो जो है तो चल तू भी शोजा बस अभी हाल खाना खाया है पज़रे है साड़ेत दस क्योंकि जै नहीं थे बाहर चले गए थे तो अभी खाना खाया इतना लेट वह ना दस अभी नचोड़ा ले तो सो जाते हैं कर लोगी क्योंकि ना सबकुछ हो गया वस एक बार अच्छे पानी में चोड़के और इसमें डाल देना है ड्रायर में डाल दोंगी और सुख जाएंगे और सुखाया होंगी अब साड़े दस वज़रे अब नहीं करना और ज्यादा फिर काम करो ना तो फिर वही तब्यकर अराम से कर लूंगी पहले मुझे बड़ी हाय होती थी कि इसको भी कर दो उसको भी कर दो हो जाएगा अराम अराम से करोंगी बस अभी चांगी कपडे चेंज करने और ये मैख अधाओं और ये ना खाली आईसेड़ लगाया हलका सा छूटेगा नहीं आपको जादा लग र तो दो रोटी खाई कि बोलते हैं आज मन नहीं है आज गाउं में पुवा खाए थे तो आज ना गाउं में हमारे सप्ता पेठी है ना तो वहां पे पुवा का के आये तोड़ देर के लिए आए फिर चले गए बस लेकिन खाना नहीं काया पूरा खाना में रखराऊ क्या करें हो जाता है कभी-कभी क्योंकि होता है कि उनको लगा कि मैं खालूंगा पर वह पूवे अगेरे खाए माल पूवे बनते हैं उसकी वाचा नहीं खापाए होंगे तो अब सारा तो नहीं पर खाना काफी बच गया है मैंने तोड़ा ज्यादा भी बना लिया तो मुझे अंदा ठाकोर माले छोने जा रहे